Hello students, this is the chapter of EVS subject and the name of this chapter is Plants and Animals Need Water. इस चैप्टर में ये बताया गया है कि पौधों को और जानवरों को भी पानी की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि हमें ज़रूरत पड़ती है, यानी जैसे ह्यूमन बींग्स बींग्स को पानी की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह से पौधे और जानवर पौधों को भी और जानवरों को भी ज़रूरत पड़ती है। तो इस चैप्टर को हम मैं आप लोगों के सामने एक्सप्लेन करने जा रही हूँ, आप इसे ध्यान से देखिए और सुनिए। We need water to live. हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, कैसे ज़िंदा रहने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। Like us plants and animals also need water. जैसे कि पौधों और जानवरों को ज़िंदा रहने के लिए जैसे कि पानी की ज़रूरत होती है। Let us see why they need water and how they get it. अब हम इसमें ये देखते हैं कि उन्हें जो है पानी की ज़रूरत क्यों पड़ती है और कैसे जो है पौधे और जानवर पानी को प्राप्त करते हैं। तो हमारा एक टॉपिक है, ये जो टॉपिक दिया गया है Plants Need Water, यानी पौधों को पानी की ज़रूरत। तो ये किस किस तरीके से होती है और क्यों होती है, ये आप देखिए इस टॉपिक में बताया गया है। Plants need water to make their food. पौधों को जो है ज़रूरत पानी की इसलिए पड़ती है क्योंकि वो अपना उससे भोजन बनाते हैं। They make their food with the help of air, water and sunlight. वे अपने भोजन को किसकी किसकी सहायता से बनाते हैं? हवा, पानी और सनलाइट के हेल्प से, मदद से वो अपना पौधे जो है भोजन बनाते हैं। Rain is the main source of water. वर्षा जो है पानी का सबसे बड़ा मेन स्रोत होता है। Rain rain water goes into the soil. जो वर्षा का पानी होता है वह कहाँ जाता है? मिट्टी में जाता है, मिट्टी के अंदर जाता है, यानी ज़मीन में जाता है। Plants get this water through their roots. और पौधे जो हैं इस पानी को प्राप्त करते हैं अपने रूट्स के द्वारा। रूट्स यानी क्या होता है? पौधों की जो जड़ें होती हैं उसे हम रूट्स कहते हैं। तो ये पौधे जो है अपने रूट्स के थ्रू जो है अपने पानी को अपने अंदर ऑब्जर्व करते हैं। We also grow plants at home. हम जो है पौधों को घरों में उगाते हैं, घरों में भी उगाते हैं। We water our plants, या और हम क्या करते हैं, पौधों को पानी देते हैं। Take some seeds and put them deep into some dry soil. हम क्या करते हैं, कुछ बीज को लेते हैं और उस बीज को जो है सूखी मिट्टी में हम उसको क्या करते हैं, नीचे मतलब रखते हैं। Deep into some dry soil में हम उसको रखते हैं। Observe the seeds after a few days. हम कुछ दिनों बाद उसको ऑब्जर्व करते हैं और देखते हैं तो कुछ दिनों बाद क्या हमको दिखाई देता है? You notice that the seeds have not grown. तो सूखी मिट्टी में जब हम किसी भी बीज को डालते हैं तो उसमें से हमें कोई भी पौधा किसी तरह का उगता हुआ दिखाई नहीं देता है। Now put some seeds into some moist soil. लेकिन वहीं पर अब जब हम किसी भी बीज को जैसे कि गीली मॉइस्चर जैसे कि सॉइल में जब रखते हैं तो वह बीज जो होता है ऊपर की तरफ किस तरह है, जर्मिनेट होने लगता है। जैसे देखिए the seeds starts germination, तो उस बीज में से क्या होता है कि वह जर्मिनेट होता है, स्प्राउट होता है, यानी उसमें से अंकुरित होने लग जाता है। जर्मिनेशन का मतलब होता है अंकुरित होना। Young plants come out of this seeds, और उसमें से छोटे पौधे जो है बाहर निकलने लगते हैं बीज में से। This shows that water is needed for the germination of seeds. और जो यह नीचे प्रक्रिया दिखाई गई है, जैसे बीज को हमने इसमें पहले सॉइल में यानी मिट्टी में पहले रखा, फिर उसके बाद ये जर्मिनेट अंक, अंकुरित होना शुरू किया और फिर उसमें से एक छोटा पौधा बाहर आता है और फिर एक प्लांट के रूप में वह बन जाता है। तो इसी को हम इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं कि बीज का अंकुरित होना, यानी सीड्स, जैसे कि जर्मिनेशन ऑफ सीड्स। तो इस तरह से ये क्रिया जो है आ, मतलब पूरी होती है सीड्स की, जर्मिनेशन ऑफ सीड्स की। नेक्स्ट है हमारा some plants live in water. कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो कि पानी में रहते हैं। They are called aquatic plants. ऐसे पौधों को हम क्या कहते हैं, पानी, अक्वाटिक प्लांट्स कहते हैं, यानी पानी वाले पौधे कहते हैं। Lotus and water hyacinth are aquatic plants. और इसके एग्जाम्पल के रूप में कौन-कौन से पौधे आते हैं, कौन-कौन से पौधे जो होते हैं कि अक्वाटिक प्लांट्स कहलाते हैं, लोटस, वाटर हाइसिंथ और ये सब जो हैं अक्वाटिक प्लांट्स कहलाते हैं। They grow only in water, ये केवल पानी में ही उगते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है कि एक गमले में जो है पौधा उगाया गया है और एक दूसरे गमले में भी पौधा उगाया गया है, लेकिन पहले जो गमले में पौधा उगाया गया है उसमें पानी नहीं डाला गया है, तो उसकी पत्तियाँ जो है नीचे के तरफ जैसे सिकुड़ सी गई हैं, मुरझा सी गई हैं। लेकिन दूसरे पौधे में पानी दे दिया गया है, पानी डाला गया है, तो ये पौधा जो है बिल्कुल फूल इसमें से निकला है और इसकी पत्तियाँ जो है बिल्कुल हरी भरी अच्छी सी दिखाई दे रही हैं। तो ये एक्टिविटी आप अपने घर पे भी इसको करके आप नोटिस कर सकते हैं और देख सकते हैं कि ये किस तरह से पानी को पौधे अपने अंदर ऑब्जर्व करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है Animals Need Water. अब अब तक तो हमने पौधों के बारे में पढ़ लिया कि उन्हें पानी की ज़रूरत कैसे पड़ती है, लेकिन जानवरों को भी पानी की ज़रूरत पड़ती है, इसके बारे में हम इस टॉपिक को देखते हैं। Animals also need water, यानी जानवरों को भी पानी की ज़रूरत पड़ती है। Wild animals like tiger, zebra and elephant drink water from ponds, river and lakes. यानी कि जो जंगली जानवर होते हैं जैसे कि टाइगर, जेब्रा और एलिफेंट जैसे हाथी, इन सब ये सब जो है पानी पीते हैं कहाँ से? पॉन्ड से, तालाब से, नदियों से, झीलों से, ये जो है पानी पीते हैं। इसके बाद animals also bath in water.
यानी जानवर जो है पानी में क्या करते हैं, नहाते भी हैं। You might you you might have seen an elephant in a pond. It showers water on its body with its trunk. Have you my you might have seen, आप जो है मतलब आपने देखा ही होगा कि तालाब में हाथी भी, एलिफेंट भी नहाता है और वह अपने ट्रंक से यानी अपने सूंड से जो है, सूंड के सहारे फव्वारे करते हुए, शॉवर्स यानी फव्वारे करते हुए अपने शरीर के ऊपर पानी को डालता है और उसमें नहाता है। जैसे कि यहाँ पर ये पिक्चर में दिखाया गया है कि एलिफेंट जो है कैसे नहा रहा है, एलिफेंट टेकिंग अ बाथ। इसके बाद water is home to animals like fish, whale and octopus. यानी वाटर is home animals यानी ये जो पानी होता है जानवरों का घर होता है। कुछ जानवर ऐसे जो होते हैं कि पानी ही उनका घर होता है। जैसे कि कौन-कौन से जानवर हैं, कौन-कौन से एनिमल्स हैं, वो है फिश, व्हेल और ऑक्टोपस। पानी ही इनका जीवन है और पानी ही इनका घर होता है। Animals living in water are called aquatic animals. तो इन जानवरों को, पानी में रहने वाले इन जानवरों को, जिंदा रहने वाले जानवरों को हम क्या कहते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स कहते हैं। लिटिल नीड ऑफ वाटर यानी बहुत ही थोड़े पानी की ज़रूरत। किस किस पौधों को थोड़े पानी की ज़रूरत होती है और किन जानवरों को जो है कम पानी की ज़रूरत होती है, इस टॉपिक में हम ये अब पढ़ेंगे। We know that all plants and animals need water. हम जानते हैं कि सभी पौधे और जानवर जो हैं उनको पानी की ज़रूरत पड़ती है। But they do not need an equal amount of water. लेकिन वे जो हैं क्या है, पानी की जो ज़रूरत सबको इक्वल नहीं पड़ती है, इक्वल अमाउंट में नहीं पड़ती है। Some plants and animals need more water whereas some needs less water. कुछ पौधों और जानवरों को जो है कम पानी की ज़रूरत पड़ती है और कुछ पौधों और जानवरों को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है। Aquatic plants and animals need water the most. जो एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं उनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, वो यानी वो पानी में ही ज़िंदा रहते हैं। They can not live without water at all, यानी वो थोड़े समय भी बिल्कुल भी बिना पानी के मतलब वो जीवित नहीं रह सकते, वो पानी में ही उनका जीवन होता है। Do you know that some plants and animals need very little water?
क्या तुम जानते हो कि कुछ पौधे और जानवर बहुत ही बहुत ही थोड़े पानी की ज़रूरत होती है उन्हें और बहुत थोड़े ही पानी में कुछ ऐसे पौधे होते हैं और कुछ ऐसे जानवर होते हैं कि बहुत थोड़े ही पानी में वो जीवित रह सकते हैं। क्या आप ऐसा जानते हैं? कुछ ऐसे हैं पौधे और ऐसे जानवर हैं? Such plants and animals live in places where very little water is found. Such plants and animals, देखिए कुछ पौधे और जानवर जो होते हैं प्लेसेस ऐसे जगहों पर होते हैं, जिंदा रहते हैं, where very very little water is found, जहाँ की बहुत ही थोड़ा पानी मिलता है, पाया जाता है। For example cactus, date palm, desert snake, desert rat and camel. देखिए ये एग्जाम्पल के तौर पे ये सारे दिए गए हैं हमारे, आ, जैसे कि पौधे भी दिए गए हैं और कुछ एनिमल्स भी दिए गए हैं, जो कि कैक्टस है, डेट पाल्म है, डेजर्ट स्नेक है और डेजर्ट रैट एंड कैमल है। Let us take a look at some of them. अब हम इनको इस तरह से कुछ इनको देखते हैं। देखिए ये कैसे हैं। कैक्टस है, अब कैक्टस के बारे में हम देखते हैं। The cactus plant is found in desert where little water is available and the soil is very dry. देखिए कैक्टस का पौधा जो होता है वह डेजर्ट एरिया में पाया जाता है। डेजर्ट का मतलब होता है रेगिस्तान, यानी जहाँ की भूमि बिल्कुल रेतीली होती है, डेजर्ट एरिया में पाया जाता है और वहाँ पर जो है पानी की मात्रा जो होती है बिल्कुल ही थोड़ी होती है और ऐसे में वहाँ पानी की मात्रा ज़मीन में बहुत थोड़ी होने के वजह से, कारण से वहाँ की मिट्टी जो होती है बिल्कुल सूखी होती है और रेतीली होती है, ड्राई होती है। The leaves in cactus plants have converted into spines to reduce the loss of water. तो ऐसे में जो है the leaves in cactus plant जो होता है वह जो है अपने जैसे कि है कैक्टस प्लांट जो है कन्वर्ट हो जाता है। किस तरह कन्वर्ट हो जाता है? एक कटीले रूप में कन्वर्ट होता है। देखिए आपको इस पिक्चर में दिखाया गया है कैक्टस का पौधा किस तरह से कटीले रूप में है, लेकिन ये जो है इसका कटीला रूप जो है साइड से दिखाई दे रहा है, इसमें वो पानी को ऑब्जर्व किए रहता है। थोड़ा बहुत मतलब ये थोड़े पानी में भी ये पूरा हरा भरा दिखाई देता है, यानी ये वहाँ के एटमॉस्फेयर के हिसाब से ये जो है बिल्कुल वहाँ पर सुरक्षित जिंदा रहता है। इसके बाद है camel. Camel are found in desert. ये कैमल जो है जानवर जो होता है ऊँट, यह भी डेजर्ट एरिया में ही पाया जाता है। They store food in their humps. यह जो है स्टोर करता है भोजन को अपने हम्प में। हम्प यानी ये जो कैमल का जो ऊंचा वाला भाग दिखाई दे रहा है इसको हम हम्प कहते हैं। तो इसमें जो है वो अपने भोजन को स्टोर करके रख लेता है। Desert rat and desert snakes also need very little water. यानी कि डेजर्ट रैट जो होता है, रेगिस्तानी चूहा जो होता है और जो रेगिस्तानी स्नैक होता है, जो सांप होता है, इसे बहुत ही थोड़े पानी की ज़रूरत पड़ती है इन जानवरों को जो कि रेगिस्तानी एरिया में पाए जाते हैं। तो I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आप इसे बार-बार ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। Thank you.